नमस्ते डियर व्यूअर्स, आज के इस वीडियो में हम लोग retardation Plates को डिस्कस करने वाले हैं। मेरे प्यारे व्यूअर्स, देखिए इस वीडियो में पहले तो हम लोग देखेंगे, समझेंगे कि भैया रिटार्डेशन प्लेट क्या होता है। ओके, इसके डेफिनेशन को देखेंगे, फिर हम लोग समझेंगे कि आखिर किस प्रकार के क्रिस्टल्स की मदद से retardation Plates को बनाया जाता है, है ना, मेकिंग ऑफ रिटार्डेशन प्लेट देखेंगे। फिर इसके टाइप्स को, है ना, इसका दो टाइप्स होता है, इसको हम लोग थोड़ा सा यहाँ पर बस एक छोटा सा समरी लेंगे। ओके, डिटेल्ड में इसके टाइप्स को यहाँ डिस्कस नहीं करेंगे हम लोग। और फिर रिटार्डेशन प्लेट जो है कैसे कार्य करता है, जब इस पर कोई लाइट, है ना, इंसिडेंट होती है तो ये क्या करता है, इसको थोड़ी सी हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। और एट लास्टली हम लोग रिटार्डेशन प्लेट के कुछ डिफरेंट नेम्स को भी देखेंगे, ओके, जो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर पहले तो आप ये समझ लीजिए कि रिटार्डेशन प्लेट एक्चुअली एक ऑप्टिकल एलिमेंट है जिसकी मदद से हम लोग करते क्या है कि कोई भी इंसिडेंट लाइट, है ना, जो इस रिटार्डेशन प्लेट पे फॉल करेगी, क्या होगा, है ना, वो जब इस रिटार्डेशन प्लेट में एंटर करेगी तो इस, है ना, क्या होगा कि वहाँ पर दो रेज बनेंगी। ओके, उन दोनों रेज के बीच धीरे धीरे फेज डिफरेंस बढ़ते जाता है जैसे जैसे वो इस रिटार्डेशन प्लेट के अंदर ट्रेवल करते जाती हैं। ओके, और जैसे ही वो रिटार्डेशन प्लेट के बाहर इमर्ज करती हैं, होता क्या है, वो एक दूसरे पर सुपरपोज कर जाती है और एक सिंगल वेव प्रोड्यूस करती है, है ना। और उस वेव का स्टेट ऑफ Polarisation चेंज होया हुआ होता है, जो इन, है ना, जो इनिशियली उसका स्टेट ऑफ Polarisation था, है ना, है ना, और फाइनली जो उसका स्टेट ऑफ Polarisation होगा, दोनों में थोड़ा डिफरेंस होता है। ओके, जैसे यहाँ पे हम लोगों ने लिखा है, इसको आप अच्छे से समझ पाओगे। ओके, सो यहाँ पे है कि retardation plates are a class of optical elements that serve to change the state of polarization of an incident wave, है ना। कोई भी वेव अगर रिटार्डेशन प्लेट पर इंसिडेंट होती है, मान लीजिए प्लेन पोलराइज्ड लाइट इंसिडेंट हो रही है, ओके, तो रिटार्डेशन प्लेट के थ्रू जब वो ट्रेवल करके बाहर इमर्ज करेगी, बाहर निकलेगी, है ना, तो प्लेन पोलराइज नहीं रहेगी, वो इलिप्टिकली पोलराइज्ड हो जाएगी। ओके, ये सब हम लोग प्रोडक्शन डिडक्शन में डिस्कस करेंगे। Okay, Retardation plates are a class of optical elements that serve to change the state of polarization of an incident wave. Okay, it is a type of plate, है ना, या आप ऐसा कह सकते हैं it is a special type of plate which is made from doubly refracting crystal. अब ये डबली रिफ्रैक्टिंग क्रिस्टल क्या होता है, देखिए डबली रिफ्रैक्टिंग क्रिस्टल ऐसा क्रिस्टल होता है ना जिस पर जब कोई लाइट फॉल करती है, है ना, तो वहाँ पर दो रिफ्रैक्टेड रेज हमें मिलते हैं। ऐसे कोई भी जनरल क्रिस्टल हो, है ना, उस पर अगर कोई लाइट फॉल करेगी तो क्या होगा, वहाँ पर एक रिफ्रैक्टेड रे हमें मिलेगा। लेकिन डबली रिफ्रैक्टिंग क्रिस्टल में क्या होता है, जब लाइट फॉल करती है तो वहाँ दो, है ना, दो रिफ्रैक्टेड रेज मिलती है। एक को कहते हैं हम लोग ऑर्डिनरी रे और एक को कहते हैं एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रे। ओके, अर्थात ओ रे और ई रे। ओके, So, so retardation plate is a special type of plate which is made from doubly refracting crystal with its optic axis parallel to the refracting surface, है ना। ऑप्टिक एक्सिस जो है उसका रिफ्रैक्टिंग सरफेस से पैरेलल होना चाहिए, ऐसे हम लोग उसको बनाएंगे, which may be used to introduce a given phase or path difference between E and O ray traveling through them. Okay, ये जो लास्ट वाला हिस्सा है ना कि retardation Plates की मदद से कुछ फेज और पाथ डिफरेंस जो है ओ रे और ई रे के बीच इंट्रोड्यूस करवाया जाता है ना, ये चीज़ हम लोग ऑपरेशन में और अच्छे से समझ पाएंगे। Okay, so this is what is retardation plate है। ओके, सो हम लोगों ने क्या देखा कि भैया रिटार्डेशन प्लेट जो है एक्चुअली एक क्लास ऑफ ऑप्टिकल एलिमेंट है, है ना, जो स्टेट ऑफ Polarisation को बदलता है, इंसिडेंट वेव का स्टेट ऑफ Polarisation को चेंज कर देता है, है ना, है ना। सो ये अगर आप इतना लिखते हो इसके डेफिनेशन में, या फिर अगर कहीं पूछ रहा है what is retardation plate, इतना लिखोगे तो ये काफ़ी होगा। ओके, अब देखते हैं मेकिंग ऑफ retardation प्लेट, है ना, किस किस प्रकार के क्रिस्टल की मदद से रिटार्डेशन प्लेट बनाया जाता है। मेरे प्यारे व्यूअर्स देखिए, जैसा कि यहाँ पे लिखा हुआ है डबली रिफ्रैक्टिंग क्रिस्टल, है ना, तो देखो डबली रिफ्रैक्टिंग क्रिस्टल जो है, है ना, ये दो प्रकार का होता है, एक, एक को हम लोग कहते हैं यूनिएक्सियल और एक को कहते हैं बाई एक्सियल। ओके, तो यूनिएक्सियल क्रिस्टल्स में मेरे प्यारे व्यूअर्स ज़्यादातर ऐसे क्रिस्टल्स होते हैं जिनकी मदद से, है ना, हम लोग retardation Plates को नहीं बना सकते, क्योंकि वो बहुत ब्रिटल होते हैं नेचर में। ओके, और जो हमारा रिटार्डेशन प्लेट होता है वो बहुत थिन स्लाइसेस में होता है, जिसकी वजह से, है ना, उन क्रिस्टल्स को हैंडल कर पाना थिन स्लाइसेस में बहुत मुश्किल होता है, है ना, जिसकी वजह से हम लोग उन क्रिस्टल्स की मदद से इसको नहीं बना पाते। ओके, लेकिन है ना, जैसे कि अगर एग्जाम्पल में देखें तो कैल्साइट क्रिस्टल, कैल्साइट क्रिस्टल की मदद से जो है ना retardation Plates को आप जनरली नहीं बना पाओगे, है ना, लेकिन वहीं अगर आप क्वार्ट्ज क्रिस्टल का प्रयोग करो तो आप आसानी से बना सकते हो। यहाँ पे हम लोगों ने इन सारे चीज़ों को लिखा है कि as calcite crystal is brittle and difficult to handle in the form of thin slices, it is not generally used to make retardation plates, है ना। कैल्साइट क्रिस्टल जो है एक यूनिएक्सियल क्रिस्टल है, ठीक है, इसके पास जो है केवल एक ऑप्टिक एक्सेस होता है। ओके, क्योंकि ये ब्रिटल होता है नेचर में, इसलिए थिन स्लाइसेस में कैल्साइट क्रिस्टल को हैंडल करना थोड़ा मुश्किल होता है, इसलिए जनरली हम लोग कैल्साइट क्रिस्टल का प्रयोग नहीं करते हैं retardation Plates को बनाने में। Okay, they are frequently made from quartz, है ना, क्वार्ट्ज क्रिस्टल जो, जो यूनिएक्सियल क्रिस्टल ही है, क्वार्ट्ज क्रिस्टल भी जो है यूनिएक्सियल क्रिस्टल ही है, बट है ना, है ना, फ्रीक्वेंटली हम लोग क्वार्ट्ज क्रिस्टल का प्रयोग करते हैं, लेकिन ज़्यादातर जो है बाई एक्सियल क्रिस्टल माइका और टोपेस का प्रयोग होता है। Okay, they are frequently made from quartz, but more often they are made using biaxial crystal. Okay, so this is what making of retardation plate. Okay, now अब यहाँ पर जो है टाइप्स की बात कर लेते हैं। मेरे प्यारे व्यूअर्स, retardation Plates जो है दो प्रकार का होता है, एक को हम लोग कहते हैं quarter wave plate और एक को कहते हैं half wave plate. देखिए quarter wave plate क्या करता है, है ना, जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रे और ऑर्डिनरी रे है, इन दोनों के बीच ओके, क्या करता है, लैम्डा बाई फोर का पाथ डिफरेंस इंट्रोड्यूस करवाता है, या अर्थात आप ऐसा कह सकते हो कि वो 90 डिग्री का फेज डिफरेंस इंट्रोड्यूस करवा देता है। किसके किसके बीच, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रे और ऑर्डिनरी रे के बीच, है ना। और दूसरा जो टाइप है वो है half wave plate, जो क्या करता है, है ना, लैम्डा बाई टू का path difference extra ordinary ray और ऑर्डिनरी रे के बीच इंट्रोड्यूस करवा देता है, और या आप ऐसा कह सकते हो कि 180 डिग्री का फेज डिफरेंस वो ई रे और ओ रे के बीच इंट्रोड्यूस करवा देता है। ओके, सो यहाँ पर हम लोगों ने क्या क्या देखा कि भैया रिटार्डेशन प्लेट क्या होता है, मेकिंग ऑफ रिटार्डेशन प्लेट किस किस प्रकार के क्रिस्टल से जो है हम लोग इसको बना पाएंगे, है ना, है ना, और टाइप्स को हम लोगों ने यहाँ थोड़ा सा डिस्कस किया। अब इसके ऑपरेशन को देखते हैं, है ना, ऑपरेशन ऑफ रिटार्डेशन प्लेट। इसके लिए यहाँ पर हम लोगों ने क्या किया है, एक रिटार्डेशन प्लेट लिया है। मेरे प्यारे व्यूअर्स, मान लीजिए कि इधर से कोई प्लेन पोलराइज्ड लाइट जो है इस रिटार्डेशन प्लेट पर फॉल करता है। अब होगा क्या, जैसे ही ये प्लेन पोलराइज्ड लाइट इस रिटार्डेशन प्लेट पर फॉल करेगी, ये दो हिस्से में डिवाइड हो जाएगी। क्या होगी, ये दो हिस्से में कुछ इस प्रकार से डिवाइड हो जाएगी। ओके, एक को हम लोग कहेंगे ई रे, ओके, और एक को कहेंगे हम लोग ओ रे, है ना। और यहाँ पे थोड़ा अच्छे से समझिएगा, है ना। अब जैसे ही ये जो है इस क्रिस्टल पर फॉल की, जैसे ये प्लेन पोलराइज्ड लाइट है, ये क्रिस्टल का सरफेस है, जैसे ही ये इस सरफेस पर फॉल की, है ना, और यहाँ पर ये डिवाइड हुई हल्का सा, यहाँ तक इसका जो फेज है दोनों का वो बिल्कुल सेम होगा, है ना। जैसे जैसे ये क्रिस्टल के थिकनेस को ट्रैवल करते जाएगा, ई रे और ओ रे, इन दोनों के बीच का जो फेज डिफरेंस है या पाथ डिफरेंस है वो धीरे धीरे बढ़ता जाएगा, और जैसे ही वो यहाँ तक, यहाँ तक पहुंचेगा, इमर्ज होगा, है ना, इमर्ज आउट हो जाएगा इस क्रिस्टल से, इन दोनों के बीच का पाथ डिफरेंस क्या होगा, मैक्सिमम होगा। और इमर्ज होने के बाद ये क्या होता है, एक साथ सुपरपोज करता है और एक नया वेव प्रोड्यूस करता है, और उस नए वेव का जो प्लेन ऑफ, मतलब जो स्टेट ऑफ Polarisation होता है वो डिफरेंट होता है इंसिडेंट, है ना, plane of incident polarised light से। ओके, जैसे कि यहाँ प्लेन पोलराइज्ड लाइट यूज की है तो हमें इमर्ज होने के बाद इलिप्टिकल पोलराइज्ड लाइट मिलेगा। ओके, सो ये ऑपरेशन है, ये बात आप ध्यान रखिएगा, है ना, कि जैसे ही इसमें ये एंटर करता है ना, है ना, इसका जो फेज है, दोनों के बीच का जो फेज है वो धीरे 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 क्या होता है, बदलते जाता है ना, मतलब धीरे धीरे दोनों के बीच फेज का डिफरेंस या पाथ का डिफरेंस बढ़ता जाता है। ओके, है ना, और जैसे ही ये इस रिटार्डेशन प्लेट के बाहर इमर्ज आउट होता है, दोनों के बीच ई रे और ओ रे, इन दोनों के बीच क्या होता है, मैक्सिमम फेज डिफरेंस या पाथ डिफरेंस होता है। ओके, अगर मान लेते हैं कि ये quarter wave plate होता, ये रिटार्डेशन प्लेट, तो इमर्ज होने के बाद ई रे और ओ रे के बीच का जो पाथ डिफरेंस होता वो लैम्डा बाई फोर का होता। अगर मान लीजिए कि ये retardation plate half wave plate होता तो यहाँ पर ई रे और ओ रे जब इसके बाहर इमर्ज आउट होंगे तो इन दोनों के बीच का path difference lambda by two होता।
है ना, और फेज डिफरेंस 180 डिग्री का। ओके, सो ये ऑपरेशन है, ध्यान रखिएगा। रिटार्डेशन प्लेट के अंदर एंटर करता है ना जब, तो दोनों का फेज सेम रहता है, लेकिन धीरे धीरे जैसे जैसे वो थिकनेस को ट्रैवल करने लगता है रिटार्डेशन प्लेट का, वैसे वैसे क्या होता है, उसका जो, अ, फेज है, है ना, दोनों के बीच का वो चेंज होने लगता है, ठीक है। और जब वो इमर्ज आउट होता है तो मैक्सिमम फेज डिफरेंस हो जाता है। Okay, so this is what operation of retardation plate. तो आशा है मेरे प्यारे व्यूअर्स आप समझ पा रहे होंगे कि रिटार्डेशन प्लेट क्या होता है। Making of retardation plate, generally calcite crystal जो यूनिएक्सियल क्रिस्टल है, है ना, इसकी मदद से जनरली, है ना, अ, retardation Plates को नहीं बनाया जाता है, है ना। ओके, है ना, ज़्यादातर जो है क्वार्ट्ज क्रिस्टल, ये भी जो है एक प्रकार का यूनिएक्सियल क्रिस्टल है। ओके, बट मोर ऑफन मतलब ज़्यादातर जो है बाई एक्सियल क्रिस्टल माइका का प्रयोग किया जाता है retardation Plates को बनाने में। ओके, अब बात करते हैं कि retardation Plates को हम लोग और क्या-क्या नेम से, है ना, बुला सकते हैं। जैसे कि रिटार्डेशन प्लेट है तो आप इसको वेव प्लेट भी कह सकते हो, हो सकता है आपके टॉपिक में wave plate दिया हुआ हो। ओके, और हम लोग इसको retarders भी कह सकते हैं, retarders. Okay, so remember these two are different names for retardation plate, है ना। हो सकता है कि आपके एग्जाम में ये retardation Plates ना दे करके वेव प्लेट और रिटार्डर दे दे। ओके, सो मेरे प्यारे व्यूअर्स, इस वीडियो में हम लोगों ने क्या देखा कि भैया रिटार्डेशन प्लेट क्या होता है। ये क्या है, एक प्रकार का, है ना, ऑप्टिकल एलिमेंट है जो क्या करता है, इंसिडेंट वेव का, है ना, स्टेट ऑफ Polarisation को चेंज कर देता है जैसे ये इस प्लेट को क्रॉस करती है ना, ट्रेवल कर जाती है। ओके, यहाँ पे क्या होता है कि इसको हम लोग डबली रिफ्रैक्टिंग क्रिस्टल की मदद से बनाते हैं, इस प्रकार से कि इसका जो ऑप्टिक एक्सिस होता है वो रिफ्रैक्टिंग सरफेस के पैरेलल हो। ओके, है ना, जिसकी मदद से हम लोग क्या करते हैं, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रे और ऑर्डिनरी रे के बीच कुछ फेज डिफरेंस या पाथ डिफरेंस क्या करते हैं, इंट्रोड्यूस करवाते हैं, जो इस रिटार्डेशन प्लेट के थ्रू ट्रेवल कर रही होती है। ओके, और यहाँ पर इसका मेकिंग और यहाँ पर इसका टाइप्स। मेरे प्यारे व्यूअर्स, टाइप्स को हम लोग आने वाली वीडियो में बिल्कुल डिटेल में डिस्कस करेंगे। ओके, और वहाँ प्रूफ भी करेंगे कि quarter wave plate का जो पाथ डिफरेंस है वो लैम्डा बाई फोर होता है और, और इसका जो फेज डिफरेंस है वो 90 डिग्री होता है। इसको भी हम लोग वहाँ पर शो करेंगे। ओके, ओके, और आशा है आप यहाँ पर ये जो ऑपरेशन है आप इसको समझ गए होंगे, और ये दो नेम्स वेव प्लेट और retarders, है ना, तो आप इसका जो है स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि आप इसको, है ना, अच्छे से लिख पाओ। और इसका पीडीएफ नोट जो है हमारे टेलीग्राम चैनल पर बहुत जल्द अवेलेबल हो जाएगा। तो चलिए मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।